saathiyon namaskar, hamare channel Ramann Vidhyarthi में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको कठिन और बड़े-बड़े शब्दों को पढ़ना और लिखना बताएंगे। हिंदी के कठिन और बड़े-बड़े शब्दों को पढ़ने का एक बहुत ही सरल तरीका आपको बताएंगे। इतना सरल तरीका कि इस तरीकों को अपनाकर आप बहुत ही आसानी से कितने भी कठिन और कितने भी बड़े शब्द हों उनको बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारा शब्द है प्रतिकूल। प्रतिकूल जैसे कुछ कठिन सा शब्द है तो कठिन शब्दों को और बड़े शब्दों को क्या करते हैं, उनको छोटे-छोटे भागों में बांट लेते हैं। छोटे-छोटे भागों में जब बांट लेते हैं तो उनको पढ़ना आसान हो जाता है, उसके बाद में इकट्ठा पढ़ देते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने प्रतिकूल को दो भागों में लिखा है, प्रति और कूल। अब यहाँ पर आपसे कहा जाए कि ये पढ़ के बताओ तो आप बड़ी आसानी से पढ़ सकते हो प्रति, और इसे बहुत आसानी से पढ़ सकते हैं कूल, और इकट्ठा पढ़ देंगे प्रतिकूल, तो कितना आसान हो गया। ठीक है, इसी तरह से हम सभी शब्दों को पढ़ेंगे। तो आइए लिखकर भी आपको बता देते हैं, लिखने का अभ्यास भी होता रहेगा साथ-साथ, और हो सके तो आप भी अपना कॉपी और पेन लेकर हमारे साथ साथ लिखिए। तो लिखेंगे प्र, पा, पा में पदेंद्रा प्र, और त, ता में छोटी की मात्रा प्रति, क, का में बड़े ऊ की मात्रा और ल, प्रतिकूल। ठीक है, अगला शब्द है प्रतिक्रिया। प्रतिक्रिया, इसे भी हमने दो भागों में लिखा है, प्रतिक्रिया। तो आप कितना छोटे-छोटे शब्द हो गए ये, आप बड़े आसानी से पढ़ सकते हैं प्रतिक्रिया, और इकट्ठा पढ़ दें प्रतिक्रिया, हो गया, पूरा पढ़ गया आराम से। आइए प्रतिक्रिया को भी लिख लेते हैं। प्र और त, ता में छोटी की मात्रा प्रति, और क, का में भी पदेंद्रा, और इस तरह से छोटी की मात्रा क्री, या, या में बड़े की मात्रा प्रतिक्रिया। ठीक है, अगला शब्द हमारा है प्रगतिशील। प्रगतिशील को भी हमने दो भागों में लिखा है, प्रगतिशील। और यदि आपसे कहें भैया पढ़ो तो आप बड़े आसानी से पढ़ देंगे प्रगतिशील, और इकट्ठा पढ़ दें प्रगतिशील, तो बड़ा अक्षर भी पढ़ गया, कठिन अक्षर भी पढ़ गया। तो आइए लिख लेते हैं प्र, ग और त, ता में छोटी की मात्रा प्रगति, श, श में बड़ी की मात्रा और ल, प्रगतिशील। ठीक है, अगला शब्द है प्रच्छादित। प्रच्छादित भी कठिन सा लग रहा है, और यदि यदि इसे हम दो भागों में लिख दें प्रच्छादित तो आप बड़े आसानी से पढ़ सकते हैं। प्रच्छादित, प्रच्छादित इकट्ठा पढ़ दिया। और आइए लिख लेते हैं अब प्र आधा चा और छा, छा में बड़े की मात्रा प्रच्छा, और the, the में छोटी की मात्रा और त, प्रच्छादित। अच्छा, माफ़ करना, हमने आपको इनके अर्थ नहीं बताए हैं, तो आइए एक बार अर्थ बता देते हैं ताकि आपको अर्थ भी पता लगते रहे साथ साथ में। प्रतिकूल माने होता है विपरीत, और प्रतिक्रिया माने होता है क्रिया के फलस्वरूप जो क्रिया होती है, यानी कोई काम करें उसके फलस्वरूप जो काम होता है उसे प्रतिक्रिया कहते हैं। और प्रगतिशील कहते हैं उन्नतशील के लिए, और प्रच्छादित कहते हैं ढका हुआ। ठीक है, प्रच्छादित माने ढका हुआ। और अगला शब्द हमारा है प्रकृतिवादी। प्रकृतिवादी भी कठिन सा शब्द है, इसे भी हमने दो भागों में लिखा है, तो बड़े आसानी से पढ़ सकते हैं हम। प्रकृतिवादी इकट्ठा पढ़ देंगे प्रकृतिवादी। ठीक है, आइए लिख लेते हैं।
प्र, क, का में री की मात्रा और त, ता में छोटी की मात्रा, वा, वा में बड़िया की मात्रा और दा, दा में बड़ी की मात्रा, प्रकृतिवादी, इकट्ठा पढ़ दिया प्रकृतिवादी, ठीक है। और प्रकृतिवादी माने होता है प्रकृति प्रेमी, ठीक है, प्रकृति से प्रेम करने वाला व्यक्ति, प्रकृति को मानने वाला, ठीक है। अगला जी, अगला है हमारा प्रतिजीवन, ठीक है। प्रतिजीवन को दो भागों में लिखा हमने, प्रतिजीवन, प्रतिजीवन इकट्ठा पढ़ देंगे, प्रतिजीवन बहुत आसान। आइए लिख लेते हैं। प्र और त, ता में छोटी की मात्रा प्रति, और जा, जा में बड़ी की मात्रा जीवन, वन, जीवन, प्रतिजीवन, ठीक है। प्रतिजीवन माने होता है दोबारा जन्म। प्रज्वलित माने होता है जलता हुआ। तो आइए पढ़ लेते, पढ़ लेते हैं। प्रज्वलित हमने लिखा है दो भागों में, प्रज्वलित इकट्ठा पढ़ देंगे, प्रज्वलित कितना आसान हो गया पढ़ना। और आइए लिख लेते हैं। प्र आधा जा और वह प्रज्व और ला, ला में छोटी की मात्रा और त लित, प्रज्वलित, प्रज्वलित माने जलता हुआ। अगला शब्द है हमारा प्रकाशित। प्रकाशित को दो भागों में लिखा है और कितना आसान हो गया पढ़ना। प्रका बड़े आसानी से पढ़ सकते हैं, शित बड़े आसानी से पढ़ सकते हैं, प्रकाशित इकट्ठा पढ़ देंगे प्रकाशित। तो इस तरह से आप पढ़ेंगे तो कठिन से कठिन और बड़े से बड़े शब्द को बहुत ही आसानी से पढ़ सकते हैं। तो लिखेंगे प्र और क, का में बड़े की मात्रा प्रका, और श, श में छोटी की मात्रा और त शित, प्रकाशित, ठीक है। अगला शब्द हमारा है प्रतिकरणीय। प्रतिकरणीय को भी हमने लिखा है तीन भागों में ताकि पढ़ना बहुत आसान हो सके। और ये तीन भाग है, इनको आप हम आपसे कहें कि पढ़ के बताओ तो आप बड़ी आसानी से पढ़ सकते हैं, और इसे पढ़ने में कठिनाई हो सकती है, परेशानी हो सकती है, तो इनको बड़ी आसानी से पढ़ सकते हैं। कैसे? प्रतिकरणीय इकट्ठा पढ़ देंगे, प्रतिकरणीय इकट्ठा हो गया, प्रतिकरणीय हो गया, कितनी आसान आसान हो गया पढ़ना। आइए लिख लेते हैं। प्र और त, ता में छोटी की मात्रा, प्रतिकरणीय, अड़ा अड़ा में बड़ी की मात्रा और या, प्रतिकरणीय, ठीक है। प्रतिकरणीय माने होता है वापस करने योग्य, ठीक है। अगला शब्द हमारा है प्रतिदिन। प्रतिदिन कितना आसान हो गया पढ़ना, प्रतिदिन। आइए लिख लेते हैं। प्र, त, ता में छोटी की मात्रा और the, दा में छोटी की मात्रा और न, प्रतिदिन। प्रतिदिन माने हर दिन, हर एक दिन, यानी रोजाना। अगला शब्द हमारा है प्रकाशमापी। प्रकाशमापी भी कुछ बड़ा शब्द है, इसको भी हमने दो भागों में लिखा है। प्रकाशमापी इकट्ठा पढ़ देंगे, प्रकाशमापी। आइए लिख लेते हैं। प्र, का, का में बड़िया की मात्रा और श, प्रकाश, मा, मा में बड़िया की मात्रा मा, प, पा में बड़ी की मात्रा पी, मा पी, प्रकाश मापी। प्रकाश मापी माने होता है प्रकाश मापने का यंत्र, ठीक है। अगला शब्द हमारा है प्रतिघात। प्रतिघात को भी हमने दो भागों में लिखा है। प्रतिघात इकट्ठा पढ़ देंगे, प्रतिघात लिखेंगे प्र और त, त में छोटी की मात्रा और घा, घा में बड़े आ की मात्रा त, घात। प्रतिघात, प्रतिघात माने होता है बदला, ठीक है। अगला शब्द है प्रतिक्षण। प्रतिक्षण, प्रतिक्षण को भी दो भागों में लिखा है। प्रतिक्षण कितना आसान हो गया पढ़ना, प्रतिक्षण, ठीक है। आइए लिख लेते हैं। प्र, त, त में बड़ी की मात्रा और छ, अ, प्रतिक्षण। प्रतिक्षण माने होता है हर पल, ठीक है। अगला शब्द है हमारा प्रतिगमन। प्रतिगमन को भी दो भागों में पढ़ेंगे हम लोग। प्रतिगमन, प्रतिगमन इकट्ठा पढ़ देंगे प्रतिगमन। और आइए लिख लेते हैं। प्र, त, त में छोटी की मात्रा प्रति, ग और म गम और न गमन। प्रतिगमन, प्रतिगमन माने होता है वापसी, ठीक है। वापसी, किसी कोई व्यक्ति आए वो वापस जाए उसे कहते हैं प्रतिगमन, ठीक है। और अगला शब्द है हमारा प्रतिकूल। प्रतिकूल को भी दो भागों में लिखा है और देखिए आप भी पढ़ सकते हैं बहुत आसानी से। प्रतिकूल इकट्ठा पढ़ देंगे प्रतिकूल। आइए लिख लेते हैं। प्र, त, त में छोटी की मात्रा प्रति और क, का में बड़े ऊ की मात्रा और ल, प्रतिकूल, ठीक है। प्रतिकूल माने विपरीत होता है। और अगला शब्द है हमारा प्रतिकार। प्रतिकार को भी हमने दो भागों में लिखा है। प्रतिकार अलग अलग पढ़ेंगे पहले प्रतिकार, फिर इकट्ठा पढ़ देंगे प्रतिकार, ठीक है। आइए लिख लेते हैं। प्र और त, त में छोटी की मात्रा प्रति और का, का में बड़े की मात्रा का और प्रतिकार, ठीक है। जिससे कि ये प्रतिकार लिखा है। अब अलग अलग लिखा हुआ आपसे कहें पढ़ने के लिए तो आप बड़ी आसानी से पढ़ सकते हैं, ठीक है। प्रतिकार, प्रतिकार और फिर इकट्ठा पढ़ दें प्रतिकार। और यहाँ पर पढ़ने में आपको परेशानी दिक्कत आ सकती है, तो इसलिए अलग अलग छोटे छोटे भागों में लिखें और बहुत आसानी से पढ़ें। प्रतिकार, प्रतिकार माने भी होता है बदला, इंतकाम, ठीक है। अगला शब्द हमारा है पौराणिक। पौराणिक दो भागों में लिखा है अलग अलग। पौराणिक, पौराणिक इकट्ठा पढ़ देंगे पौराणिक, बहुत आसान पढ़ना हो गया। आइए लिख लेते हैं। प, पा में औ की मात्रा प, रा, रा में बड़े की मात्रा रा और अड़ा, ड़ा में छोटी की मात्रा अणी और क, पौराणिक। पौराणिक माने होता है जिसका पुराणों में उल्लेख हो, ठीक है। अगला शब्द हमारा है पूर्वानुराग। पूर्वानुराग को भी हमने दो भागों में लिखा है। पहला भाग है पूर्वा, फिर अनुराग, इकट्ठा पढ़ देते हैं, होता हो जाता है पूर्वानुराग। लिख लेते हैं प, प में बड़े ऊ की मात्रा पू, वा, वा में बड़े आ की मात्रा और ऊपर रेफ की मात्रा पूर्वा, और ना ना में छोटे ऊ की मात्रा नु, रा रा में बड़े आ की मात्रा और ग, अनुराग। पूर्वानुराग पूर्वानुराग माने होता है पहले का प्रेम, ठीक है, पहले से प्रेम या पहले का प्रेम, इस तरह कह सकते हैं पूर्वानुराग माने। तो दोस्तों यह था आज का वीडियो जिसमें हम लोगों ने हिंदी के कठिन और बड़े बड़े शब्दों को पढ़ने और लिखने का अभ्यास किया। उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपके लिए हिंदी सीखने में बहुत ही सहायक सिद्ध होगा। तो लाइक कर देना हमारे इस वीडियो को और हमारे चैनल Ramann Vidhyarthiii को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय हिंदी।